नमास संस्कृताय मित्रों, चंद्रा इस्टिट्यूट के योग्टो चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है, मैं अखिलेश सर, आज आप लोगों से संस्कृत भासा याहा से छणम से संबंधित, मैं कुछ प्रस्न आपके सामने रख रहा हूँ, हमारे कई मित्र बहुत प पहला नमर अगर आपको सिच्छन में अधिक से अधिक नमर लाना है, अधिक से अधिक अगर आपको प्रस्न हल करना है, तो पहला नमर जितने भी सर्वनाम हैं, उनको आप एक डायरी बना लीजिए, एक पन्ने में आप सर्वनाम के जितने भी अर्थ हैं, याद, ताद, कि इन सब्दों को एक सीरियल बना कर लिख लीजिए और इनका अर्थ है आप याद कर लीजिए ठीक दूसरी बात मैं आपसे कहूंगा कि प्रत्य जो प्रत्य हैं जैसे सत्र है सानच है तुमुन है लेप है त्वाह है तव्यत है अनियर है इन प्रत्यों का अर्थ जानिए कि किस अर्थ में प्रयोग किये जा रहे है आप अधिक से प्रस्नों में आप देखेंगे कि कहीं न कहीं प्रत्य अगर लिखा हुआ है उन प्रत्यों का अर्थ क्या होता है उन प्रत्यों का अर्थ है आप जानिए ठीक तीसरी बात सब्द रूप और धात रूप इनको जानिए ठ जोधी बात आप लकार से परचित हों लकार परचे ठीक पांचवी बात अनुवाद करना कुछ आप जानते हों अगर इन पांचों चीजों से अगर आप अवगत हैं तो सिच्छन नहीं चाहे महा सिच्छन हो आप हल कर ले जाएंगी क्योंकि संस्कित का ऐसा सब्जेक्ट संस कि भासा में ही लिखा रहेगा तो अगर आप सरुनाम नहीं जानते हैं प्रत्ते नहीं जानते हैं सब्दरूब धातरूब नहीं जानते हैं लकार नहीं जानते हैं और अनुवाद करना थोड़ा बहुत नहीं जानते हैं तो आप अर्थ नहीं निकाल पाएंगे जब अर्थ हम देखते हैं पला प्रस्ण लिखा हुआ है कि भासा सिच्छनस्य कह बिधी छात्रान तथा भासया परस्परम अंतह क्रियारथम प्रेरयती लिखा है कि भासा सिच्छनस्य कह बिधी भासा सिच्छन की कौन सी बिधी छात्रान माने चात्रों के तथा भासया परस्परम भासा के द्वारा भासया तПрितिया भक्ति एक बचन का रूप है भासा के द्वारा छात्रों को तथा भासा के द्वारा परसपरम अंतरिक क्रिया के लिए प्रेरित करता है भासा सिच्छन की ऐसी वह कौन सी विधी है जो छात्रों को और भासा में परसपर अंतह क्रिया को प्रेजित करता है अंतह क्रिया मन में चलने वाले विचार सिधी सी बात कर आए कि अंतह क्रिया अंतह क्रिया कहां अर्थात हिर्दय में मन में जो बार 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 बिचार चल लहा है भाव चल लहा है उसको हम भासा सिछण में कौन सी बिधी कहेंगे तो देखे सीधी सी बात है अंतर क्रिया मने होती है अंदर मन में चलने वाले आंतरिक क्रिया और आंतरिक क्रिया को हम कहते हैं संप्रेशन आंतरिक क्रिया को कहते हैं संप्रेशन पहला नमर इसमें लिखा है ब्याकरण अनुवाद बिधी ब्याकरण अनुवाद बिधी क्या होती है यह भासा पर बल देती है दूसरी बात लिखा है अनुवाद अनुवाद भी लिखा है तो यह अनुवाद विधी भी भासा पर बल देती है लेकिन आंतरिक क्रिया पर बल नहीं देती है अर्थात यह भी आपसन गलत है और यह भी गलत है तीसरी बात आती है अनौपचारिक विधी अनौपचारिक आर्थ होता है सहज हम सहज रूप से ग्यान तो स्विकार कर लेते हैं लेकिन मन में विचार नहीं करते हैं जैसे कोई बच्चा है घर में जो बाते चल नहीं है कुछ बाते बताई जा रही है तो बच्चा जो है बड़े सहज ढंग से बड़े अनौपचारिक ढंग से जो है बच्चा ने उस बात को सीखा लेकिन उसने अपने मन में विचार नहीं किया कि यह क्या हो रहा है तो यह भी गलत है लेकिन जो संप्रेशन है संप्रेशन का अर्थ सीधे सीधे यह होता है कि वक्ता के द्वारा कहे हुए बातों को स्रोता उसी रूप में ग्रहन कर लेता है उसी को संप्रेशन कहते हैं और ग्रहन करके उन बातों को अपने अंतर मन में बार बार बिचार करता कि ऐसा क्यों कहा गया तो अर्थात संप्रेशन का अर्थ होता है आंतरिक संप्रेशन का अर्थ होता है आंतरिक आंतरिक मन में चलने वाली प्रक्रिया आंतरिक मन में आंतरिक मन में चलने वाली प्रक्रिया ही संप्रेशन होती है जिसको कहते हैं अंतहक्रिया सीधी सी बात सब्दों का अर्थ जानिए कि सब्द क्या अर्थ क्या होता है संप्रेशन माने अंतरिक अर्थात अंतहक्रिया अब यहां अंतहक्रिया दिखाई नहीं दिया कि तुरंत आप दिमाग में लगाईए कि संप्रेशन संप्रेशन माने होता है आंतरिक वक्ता जिस प्रकार से बात कहा असरोता हूँ बहू उस्सी धंग से बातों को स्रवण करके विचार कर रहा है वही है संप्रेशन वही है आंतरिक मन में चलने वाली प्रक्रिया बात समझ रहे हैं तो संप्रेशन माने अंतर क्र प्रसंख्या दो लिखा है कि कोपी छात्रह अनुकरणा पेच्छया मूल रूपेड रचनात्मकम लेखनम लिखती कोपी छात्रह कोई छात्रह अनुकरण की अपेच्छा मूल रूप से रचनात्मक लेख लिखता है अब देखिए यहाँ एक बात आ रही है रचना रचना को हम क्या कहते हैं स्रिजन कहते हैं रचना को क्या कहते हैं स्रिजन कहते हैं आब यहाँ अगर रचना प्रस्ण में दिखाई दे रहा है रचना इसका उत्तर माने सी सही होगा क्योंकि रचना माने होती है स्रिजन तो कह रहा है प्रस्ण कोई छात्र अनुकरण के पेच्छा मूल रूप से रचनात्मक लेख लिखता है मतलब यहाँ रचनात्मक मतलब है तो स्वतह लिख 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 रहा है अनुकरण के पेच्छा, अनुकरण का मतलब क्या है? कि भासा अध्यापक बोल रहा है कि एकह, बानरह, जंबू, ब्रिच्छे, तिश्ठती अब यह अनुकरण हो गया लेकिन बच्चा अनुकरण की यह पेच्छा नहीं बच्चा सोता लेख लिख लिख रहा है अपने मन से स्वयम रचना करके स्वयम स्रिजन करके ठीक नए? तो मूल रूप से रचना लेख लिखता है अनुकरण की पेच्छा अनुकरण न करके स्वयम रचना करके लेख लिखता है तिसको हम क्या कहेंगे तिसको हम स्रिजन कहेंगे ठीक जो कथा लेख होता है यह बुद्धी कथा लेख कोई कथा कहानी लिखी जा रही है तिसमें बाउधिक विकास होता है और जो संबाद लेख होता है संबाद लेख जो होता है वह चिंतन को ब्रिध्धि देता है विकास करता है और जो पत्र लेख होता है पत्र हमेशा भावनों से बढ़ा हुआ होता है जैसे एक नायक किसी नायका को पत्र लिखेगा तो अपनी उसमें भाव को ब्यक्त करके लिखेगा तो पत्र लेख जो होता है वह भावों को प्रकट करने वाला लेख होता है और संबाद लेख जो होता है वह चिंतन को बृध्धी करने वाला होता है चिंतन को बढ़ाने वाला होता है और जो कथन लेख होता है कथा लेख होता है यह बुद्धी को बढ़ाने वाला होता है और स्रिजना रचनातमक लेख जो होता है यह रचनातमक लेख से संबंधित होता है ठीक है जो स्रिजन लेख है वह रचना से संबंधित लेख होता है मेरी बात समझ में आई ठीक है मित्र अगर मेरी बात समझ में आ रहाई हो तो चंदरा कोचिंग इस्टिटूट में सब्सक्राइब और ल क्योंकि A जो होता है यह बहुत धिक छमता को बढ़ाता है और न तो B सही होगा क्योंकि B जो होता है चिंतन प्रक्रिया को बढ़ाता है और जो D है यह जो होता है विचारों को व्यक्त करता है अर्थात यह भी नहीं होगा और जो स्रिजन होता है यह रचना तमक लेखो यह र आपका है सी इसमें सी सहई होगा ठीक है सी सहई होगा अब प्रसंख्या हम तीन की बात करते हैं तिसमें लिखा है कि सहज रूपेन भासा अधिगमन संदर्भी महत पुरुणम मस्ती सहज रूप एन भासा अधिकमन संधर्व ही महत पूर्ण है सीधी सी बात आ रही है यहाँ पर सहज रूप से भासा अधियन के संधर्व में सबसे अधिक महत पूर्ण क्या है पहला option लिखा है अधिगत सब्द अधिकृत वाक निर्माणम अधिगत माने अध्यन किये हुए सब्दों को स्वीकार करके अधिकृत करके पढ़कर के वाक का निर्माण करना तो यह भी नहीं है भाई अधियन करके सब्दों का निर्मान करना यह भी सही नहीं है क्योंकि पढ़कर कि कोई बच्चा किसी बच्चे को आप बताएंगे बताने के बाद तुरंत आप उसको बोलेंगे कि क्या हुआ हुआ के निर्मान कर लेगा तो नहीं कर पाएगा यह भी गलत है लेखन यह भी गलत है बात आती है सी की तो कथन सैल्या अपेच्छया अर्थ अस्पश्टी करण करना सहज रूप से भासा अध्यन के संदर्वे महत्पून होता है कोई बात जैसे संस्कृत में ही है मैंने आप से कहा अब मैंने बोल दिया बच्चे से बच्चे ने नहीं समझा कि इसका अर्थ क्या होगा तो कहने जब मैंने कहा कहने की अपेच्छा कहने की अपेच्छा उसका जब अर्थ अस्पश्ट कर देंगे उस इसलोग का उस सब्द का उस वाक्य का तो बच्चा जो है बड़े आसानिय से सहज रूप से बड़े सरल घंग से उस भासा को सीख लेगा ठीकिन तो कथन सैली के पेच्छा अर्थ का आस्पश्टी करण करना सहज रूप से भासा अध्यन के संदर्व में महत्पूर होता है सहजता की बात आ रही है सहज बने बड़े प्रेम से बड़े रुची धंग से बड़े आनंद पूर्ण से बच्चा कैसे बातों को सीखेगा तो उसका अर्थ बता करके बच्चा जो है पंखा जानता है अंग्रेजी में फैन जानता है लेकिन अगर हम उससे कहें कि बेजनम बेजनमाने क्या होता है तो बच्चा नहीं बता पाएगा हमने कहा बेजनमाने क्या होता है तो बच्चा नहीं बता पाएगा अब जैसे ही मैंने कहा बेजनमाने पंखा होता है तो बच्चा तुरंद जान जाएगा कि हाँ बेजनमाने पंखा होता है तो देखिए कहने की सैलिक या पेच्छा जब मैंने बेजनम का अर्थ बता दिया क ब्यजनमाने पंखा होता है तो बच्चा बड़े सहज रूप से भासा का अध्यन कर लिया और उसके लिए यह नई भासा होने के कारण बच्चा बड़े प्रेम से बड़े रुची पूर्ण से बड़े आनंद से इस भासा को सीख लेगा तो कथन सल्याहा पेच्चा अर्थ पष्टी करणम यह सहज रूपेड भासा अधिकमन संदर है बहत पूरमस्ति इसका आप्चन सी सही होगा अभिवाव का नाम वाकिया नाम सरवनाँ, अभिवावकों के वाकियों को सुन करके यह भी ठीक नहीं है, इसका option यह भी गिलत है, अर्थ हाथ इसका option C सई होगा ठीक, अब बात आती है प्रसंख्या 4 की, लिखा है कि भारतस से भासा सिछा नीती ही ग्यायती भारत की भासा सिच्छा नीती ग्यायते मने जानी जाती है भारत की भासा सिच्छा नीती जानी जाती है तो क्या जानी जाती है भारत की जो भासा सिच्छा नीती होती है वह त्रिभासा के रूप में जानी जाती है त्रिभासा सुत्र के रूप में जानी जाती है क्योंकि देखिए त्रिभासा के अंतरगत हिंदी, अंग्रेजी और अस्थानी भासा आती है हिंदी, अंग्रेजी और अस्थानी भासा यह त्रिभासा के अंतरगत आती है तो जो भासा सिच्छा नीती है वो अत्री भासा के अंतरगत हिंदी अंग्रेजिय और अस्थानी भासा को रखता है तिसलिए इसका अप्शन एसाई होगा मात्री भासा सिच्छन रूपेंड यह नहीं होगा क्योंकि मात्रिभासा सिच्छा के रूप में यह भासा सिच्छा नितने ही मानता है सिच्छा यह अधिकार रूपिन सिच्छा के अधिकार के रूप में यह भी भासा सिच्छा नितने ही स्विकार करता है बहु भासिक्तावाद रूपेड अत्यधिक भासा का होना यह भी नहीं मानता है अर्थाद B, C और D यह गलत है इसका option C सही होगा ठीक है तो ए मित्र मैं कुछ प्रस्नों को आपके सामने रखा हूँ मेरी बात अगर आप लोगों को समझ में आई होगी अच्छा लगा होगा तो मैं आप से निमीदन करूँगा कि आप सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलिएगा चंदराज इस्टिट्यूट में आप सभी लोगों का बार बार स्वागत है मैं अखिलेश सर आप सभी लोगों को आपको धन्यवाद देता हूँ आप सभी लोगों को नमः शंशि देता हूँ